गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज 20 जून है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में PT, Mains और इंटरव्यू ओरिएंट कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है जो यूपीएससी और स्टेट पीसीएस एस्पिरेंट के लिए वो महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ जितने भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप लोग फिल करते हैं जिसमें केवल PT फैक्ट पूछा जाता है प्रश्न, उससे संबंधित क्या फैक्ट है उसको हम लोग देखेंगे, आगे बढ़ेंगे। आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, बेल आइकन को भी दबाएं और आगे बढ़िए। कमेंट करने की आवश्यकता नहीं है आप लोगों को, प्रश्न के जो उत्तर पूछे जाते हैं उसको उत्तर देने की जवाब कोई ज़रूरत नहीं है। आज के बाद मैं निर्णय लिया हूँ, प्रोफेशनल मैं भी हो जाऊँगा। यह खासकर आपको विजडम एजुकेशन के चैनल वाले स्टूडेंटों के लिए है कि बहुत सी चीज़ें आप लोगों को समझाई जा रही है कि प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास कीजिए, आंसर राइटिंग करने का प्रयास कीजिए, लिखिए, तभी आपका सिलेक्शन होगा। फिर भी बार बार एक चीज़ बोलने के लिए तो मात्र पाँच लोगों का इंटरव्यू आपको मेंस आंसर राइटिंग का क्वेश्चन आता है। साथ ही साथ जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें से केवल दो लोगों का आता है। तो मैं अपना सर इतना क्यों आप लोगों के लिए खपत करूं, मुझे नहीं, नहीं लगता है उचित है। मैं अपनी भी खाना पूर्ति करूंगा, आप लोग भी अपनी खाना पूर्ति कीजिए। सिलेक्शन लेना है तो करिए काम, नहीं तो फिर चीज़ें जो लोग मेहनत करें उनके लिए मैं स्पेशली अलग से काम करने का प्रयास करूंगा। उनको सारे चीज़ें चीज़ों को गाइड अब मैं पर्सनली स्तर पर दूंगा। जो दस पंद्रह बीस लोग पच्चीस लोग हैं जो काम करते हैं लगातार, उस पर हम अब मेहनत करेंगे। बाकी लोगों के लिए अपनी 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 चीज़ें देखिएगा, समस्याएं अपने तरीके से सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि एक समय होता है, सीमा होता है, सीमा की बर्दाश्त की सीमा अलग होती है, ठीक ना। गुड मॉर्निंग और गुड इवनिंग गुड आफ्टरनून करने से चीज़ें सही नहीं हो जाती है, ठीक है ना। तो चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। सुबह सुबह शुरुआत में सब बोलना भी ठीक नहीं लगता है। एकदम कोशिश करूंगा तीस मिनट में सारे चीज़ों को कवर करने का, बस चीज़ों को समाप्त करने का। चलिए अब यह यूपीएससी के जीएस पेपर टू में आएगा जो आरबीआई और सरकार की नीतियों से संबंधित है, जिसमें एक हज़ार और के नोट, दो हज़ार के नोट को जो वापस लिया गया है, फैसले लिए गए, वो मिलेगी राहत, ऐसी बातें की गई है। एसबीआई का एक डाटा रिपोर्ट आया जिसमें विशेषज्ञों के द्वारा इसे उचित बताया जा रहा है, इसके लाभ बताए जा रहे हैं। तो आप इसे लाभ के संदर्भ में देखिएगा, नेगेटिव बातें तो बहुत से समाज में चल रही है, पॉलिटिकल फैक्टर के तौर पर देखने को मिल रहा है, सभी के व्यक्तिगत अपने अपने राय हैं, उसको भी देखिएगा, समझिएगा, प्रयास कीजिएगा। अब विशेषज्ञों का कहना है, एसबीआई विशेषज्ञों का आरबीआई के फैसले को जो लिया गया दो हज़ार वापसी नोट करेंगे, उसमें एसबीआई ने अपना रिपोर्ट प्रस्तुत किया जिसमें फैसले में बड़े सकारात्मक प्रभाव का उल्लेख किया गया है। इसमें कहा गया है क्या पचास पचपन हज़ार करोड़ रुपये का क्या है नई मांग क्रिएट होगी। आर्थिक अनुमान एसबीआई के विशेषज्ञ समूह में बड़े नामी गिरामी लोग होते हैं, इकोनॉमिस्ट होते हैं, तो आम जो राय है लोगों की, राजनीतिक राय है, उससे परे होगी इसकी विचारधारा। तो बिल्कुल इस चीज़ को समझिएगा, तकनीकी पहलू को यह समझता होगा एसबीआई का जो विशेषज्ञ समिति है उस तकनीकी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए उन्होंने बोला है कि पचपन हज़ार करोड़ रुपए की नई मांग सृजित होगी, जिससे क्या होगा, असर होगा कि समय कुछ समय बाद ही आर्थिकी में लगभग 1.3 लाख करोड़ रुपए की नई खपत होगी। अर्थात हमारे इकोनॉमी में क्या होगा, लगभग 1.83 लाख करोड़ रुपया की नई खपत जनरेट होगी, सृजन होगी, जिससे क्या होगा, एसबीआई समूह के मुख्य आर्थिक सलाहकार सौम्य कांति घोष ने कहा है कि इन प्रभाव के कारण, इन्हीं प्रभाव के दम पर या इन्हीं प्रभाव के कारण चालू वित्त वर्ष 2023-24 में क्या होगा, जो पहली तिमाही है अप्रैल जून, उसमें आपको 8.1 प्रतिशत रहने का अनुमान है। जो अनुमान आपको आरबीआई या अन्य संस्थाओं या कितना लगाया गया है, पहले भी मैंने चर्चा किया था 6.5 प्रतिशत, तो उसमें आपको 1.1 प्रतिशत देख लें लगभग वृद्धि हो रही है। तो इसे समझने का प्रयास कीजिएगा कि यह नकारात्मक पक्ष को ही नहीं लेकर आ रहा है। साथ ही साथ देखिए, ऑल इंडिया डीलर्स एसोसिएशन के द्वारा यह बताया गया, एक रिपोर्ट बताई गई जिसमें यह बोला जा रहा है कि नोट वापसी के फैसले के बाद पेट्रोल पंपों से रोजाना होने वाले बिक्री औसतन 40 प्रतिशत भुगतान डिजिटल मुद्रा में होती थी, डिजिटल रुपये से होती थी, जिसमें लोग भीम पे या किसी प्रकार यूपीआई यूज़ करते थे। अब वो घट के 10 प्रतिशत होगी। सोचिए 30 परसेंट की गिरावट आई, क्योंकि जो मुद्रा छिपी हुई है उसे बाहर निकल निकालने के लिए लोग क्या कर रहे हैं, लोग पेट्रोल डीजल भरा रहे हैं उसी रुपये से। वहीं जोमेटो जैसे जो आपको प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप लोग भोजन डिलीवरी करते हैं, वहाँ पचहत्तर प्रतिशत ग्राहक भुगतान के लिए अब नकदी की प्राथमिकता दे रहे हैं। जो पहले क्या हुआ करता था, यह बहुत काफ़ी बढ़ा हुआ था, जोमेटो ऑनलाइन आपको दिया जाता था भुगतान। तो ये सब आंकड़े हैं जो आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे, तो थोड़ा सा इसको कवर कर लेना। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे आगे। देखिए PT फैक्ट के तौर पर इसे याद रखिएगा, रॉ के प्रमुख वशिष्ठ प्रमुख जो बने वशिष्ठ वरिष्ठ आईएएस जो है रवि सिन्हा, तो यह वरिष्ठ हैं, तो इनके रॉ रिसर्च एनालिसिस विंग के नए प्रमुख हैं, नियुक्ति की गई है। यह उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के हैं और छत्तीसगढ़ कैडर के। ये प्रश्न आपको ध्यान रखना है कहाँ से क्या है। और ये जो इनसे पूर्व सामंत गोयल हैं उनकी जगह यह लेंगे और उनका कार्यकाल तीस जून को समाप्त हो रहा है, तो उस, उसी दिन इनका कार्यकाल शुरू हो जाएगा, प्रारंभ हो जाएगा। तो इसे आप लोग PT फैक्ट के तौर पर दे सकते हैं। इनका कार्यकाल दो वर्षों का होगा, ठीक है। और ये पाकिस्तान से संबंधित जो भी संबंध है उस पर विशेषज्ञ हासिल किए हुए, साथ ही जो सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था उसमें इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए, गांधी पुरस्कार दिया गया है तो उसमें जो एक करोड़ की राशि वो लेने से इनकार कर दिए हैं आपको गीता प्रेस के द्वारा। ऐसा होना भी चाहिए। रीज़न इसके पीछे क्या है, <clears throat> इससे पॉजिटिव जेस्चर सोसाइटी में जाता है। जो सक्षम है सक्षम है वो इन पर इससे संबंधित जितने भी पुरस्कार होते हैं उसमें जो पुरस्कार राशि दी जाती है उसको जन कल्याण के लिए और भी कहीं प्रयोग किया जा सकता है।
तो इसे इस रूप से भी देखिएगा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा इसके संदर्भ को समझने का प्रयास कीजिएगा। मानसून के नए अपडेट आए हैं तो उसे भी आप लोग अपडेट कर लीजिएगा, पहले मैंने इस पर विस्तृत चर्चा कर चुका हूँ, ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। आगे ज़्यादा नहीं, पहले कुछ ज़्यादा न्यूज़ नहीं था इसलिए चर्चा नहीं किया हूँ। नीचे बहुत अच्छा अच्छा न्यूज़ है जिसे हम लोग चर्चा करेंगे। तो वियतनाम पर उपहार में युद्धपोत, युद्धपोत जो है कृपान भारत देगा, किसे देगा? वियतनाम को देगा। तो यह यूपीएससी के जीएस पेपर टू द्विपक्षीय संबंध पड़ोस नीति से संबंधित टॉपिक में पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। भारत में वियतनाम को क्या देगा? उपहार स्वरूप, भेंट स्वरूप देगा मिसाइल से लेस युद्धपोत आईएनएस कृपान। तो इसके बारे में आप लोगों को मैं पहले भी चर्चा किया हूँ, ध्यान रखिएगा, चर्चा हो चुकी है, मुझे याद है, आप लोगों को कितनी याद है वो पता नहीं है। अब वियतनाम में रक्षा मंत्री जन, जनरल फान वान जियांग भारत की यात्रा पर आए हुए, उनको दिया गया निर्मित जो स्वदेश निर्मित है, भारत द्वारा निर्मित, इसका कल पुर्जे जितने भारत में बने हैं। और इस युद्धपोत, युद्धपोत के मिलने से, युद्धपोत के मिलने से वियतनाम को नौसेना क्षमता बढ़ेगी, भारत के साथ इसके वियतनाम, वियत, भारत वियतनाम संबंध बेहतर होंगे। ये सब चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। और देखिए बात है कि साथ में समुद्र, समुद्री सुरक्षा, बहुराष्ट्रीय सहयोग पर भी चर्चा की गई इन दोनों के बीच के कैसे हम इन क्षेत्रों को लेकर, और हिंद प्रशांत महासागर और दक्षिणी चीन सागर में क्या स्थिति है उसको लेकर भी चर्चा की गई है। तो रक्षा सहयोग के स्तर पर यह बेहतर प्रयास किया जा रहा है, ध्यान रखिएगा। General Giang national war memorial जाते हैं, वहाँ पर जो हमारे बारे में, हमारे मेमोरियल के संदर्भ में कुछ चीज़ें जानकारी प्राप्त करते हैं, उनका दौरा करते हैं, श्रद्धांजलि देते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं। अब क्यों चीन और भारत, भारत और जो वियतनाम है चीन के साथ विस्तारवादी नीति को लेकर चिंतित है, क्योंकि वर्ष उन्नीस सौ उनासी में चीन ने वियतनाम पर हमला भी किया है, तो उससे चिंतित रहता हमेशा वियतनाम। और चीन की विस्तारवादी नीति में म्यांमार के कुछ सीमा भी क्षेत्र आता है, जैसे आंध्रा अरुणाचल प्रदेश के साथ भारत के चीन सीमा विवाद है, वैसे यहाँ भी है, ध्यान रखिएगा। तो इसे लेकर दोनों देश चिंतित होते हैं और शुरुआत करते हैं एक नए 2007 से क्या करते हैं, रणनीतिक सहयोग बढ़ावा शुरू करते हैं 2007 से भारत और वियतनाम। तो वियतनाम से लेकर वर्तमान तक जो चीज़ें बदली हैं उसको भी आप लोग को कवर करना है, तो ध्यान रखिएगा, इन सब चीज़ों को कवर करने का प्रयास करना है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे। देखिए पद बड़ा नहीं होता है, पद पर बैठे व्यक्तित्व का आचरण बड़ा होता है, ठीक है ना। तो जितना बड़ा पद होता है आप में दायित्व उतना ही बढ़ जाता है, उतना ही कर्तव्य बढ़ जाता है, आपके विचारों, आपके कार्यशैली में उतना ही परिवर्तन होना चाहिए और दूसरों के प्रति ईमानदारी और समानता का जो व्यवहार है वो होना चाहिए। इसका जीता जागता एग्जाम्पल आपको माननीय राष्ट्रपति के पद से झलकता है, उनके आचरण से झमक झलकता है। यह यूपीएससी के पेपर फोर आपको सत्यनिष्ठा जवाबदेही से पूछ सकता है या आपके ऐसे पेपर में ये प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो इसे उस तरीके से कवर करने का प्रयास कीजिएगा। मामला क्या है इसे पहले समझिए, उसके बाद हम चर्चा करेंगे।
कि <clears throat> इनका आज बर्थडे है, तो आप बधाई भी देना चाहिए सभी लोगों को। <clears throat> ध्यान रखिएगा कि सत्ता शीर्ष देश अंतिम छोर पर बैठे हुए आम जन जब भावना, समरसता और प्रेम के सेतु बनाता है तभी लोकतंत्र की परिभाषा चितार्थ होती है। उड़ीसा के मयूरभंज में एक गांव छोटे से घर से निकली रायसीना हिल्स, जो राष्ट्रपति भवन कहा जाता है जिसे, वहाँ पर लोकतंत्र की छवि गढ़ रही है राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू है उनके द्वारा। उनकी सहजता, ध्यान रखिएगा, सहजता, सरलता और समानता के रंग भर रही है। ये तीन सब जरूर याद रखिएगा आप, इनके व्यक्तित्व के साथ झलक रहा है। पहली आदिवासी महिला है जो बनने के बाद आपको 20 जून को जन्मतिथि मनाएंगी। लोकतंत्र की जननी कहने भारत के सबसे बड़े संवैधानिक पद पर संघर्षशील, अपने विचारशील नारी नेतृत्व की भूमिका अदा कर रही है। मामला क्या था देखिएगा, पहले राष्ट्रपति भवन कर्मचारियों को एक विवाद हुआ था, दीपावली विवाद नहीं, इसे एक, एक घटना कहिए कि दीपावली के दिन क्या होता है कि मिठाइयाँ बनती हैं जो वरिष्ठ अधिकारियों को उपहार में दी जाती है। ऐसे बहुत जगह चलन भी है कि चलन भी है क्या, बड़े-बड़े एमएलसी में या तो बड़े-बड़े संस्थान में क्या होता है कि जो वरिष्ठ अधिकारी होते हैं उनके उनको छोटे छोटों लोगों के द्वारा, छोटे जो पद पर बैठे रहते हैं उनके द्वारा या वरिष्ठों के द्वारा अपने से अधीनस्थ को क्या दिया जाता है, मिठाई दिया जाता है। एक परंपरा रही है, पर ध्यान रखिएगा इस परंपरा को तोड़ते हुए जो माननीय जो राष्ट्रपति है उनके द्वारा एक अलग कार्य किया गया है। क्या क्या किया गया, इन वरिष्ठों को तो दिया ही गया पुरस्कार, देखिए मिठाई, इसके साथ साथ जो उनके माली हैं, सफाई कर्मचारी हैं, सचिव से लेकर माली सफाई कर्मी तक यह मिठाई दिया गया, बांटने का संदेश दिया गया। यह देखिए मिठाई बांटना बड़े काम, बड़ी काम नहीं है, बड़ा उद्देश्य नहीं है कि इसे ये यह हो जाएगा, इसे कोई बदलाव आ जाएगा, पर यह किस संदर्भ में दिया जा रहा है, आचरण बहराव कैसे हो रहे हैं, इसको समझने की जरूरत है। अब राष्ट्रपति स्वयं सभी को मिठाई देती है, सोच के देखिएगा। परंपरा तोड़ते हुए राष्ट्रपति ने सभी कर्मचारियों के साथ गुलाल भी खेली, अबीर भी खेली होली में, और उसमें सभी को खुद मिठाइयाँ भी बांटी थी होली के, दीपावली के दिनों में और होली के दिनों में होली गुलाल खेली थी। तो राष्ट्रपति प्रायः सभी कर्मचारियों को तो मिठाई नहीं बांटेगा ना, यह तो उसके पद और प्रतिष्ठा के खिलाफ नजर आता है, और ऐसा जस्चर भी नहीं आज तक बना हुआ था। पर वर्तमान के जो राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा यह किया गया, सचिव से लेकर आपको माली तक, सफाई कर्मी तक सभी को कितना हजार किलो, किलो कितना केजी बना था, लगभग चार हजार के शायद आसपास। देखिए चार हजार किलो की मिठाई बनी थी, लगभग उतने खर्चे हुए थे।
बात यहाँ चार हज़ार किलो मिठाई बांटने की नहीं है, बात है कि आप किस विरासत को जन्म दे रहे हैं। आने वाले जितने राष्ट्रपति होंगे अब यही जेस्चर को फॉलो करेंगे तो क्या होगा, सचिव से लेकर आम कर्मचारी तक जो माली, सफाई कर्मी या इससे अन्य भी लोग होंगे तो उनमें एक समानता का भाव क्रिएट होगा। और हम लोकतंत्र के मूलाभाव में किस किसकी बात करते हैं, समानता की ही बात करते हैं। लोकतंत्र किसके लिए बनाया गया, किस लिए उसका उत्थान किया गया, हम अपने सोसाइटी में उसे डेवलप कर रहे हैं या तो हमारे शासन व्यवस्था का अंग मांगते हैं कि लोगों में समानता और उनको लोकतांत्रिक मूल्य प्राप्त हो सके और उसमें सभी चीज़ें आई आए। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, यह इनके पद से अधिक उनके आचरण ने इस पद की प्रतिष्ठा को बढ़ाया है। तो आप भी अगर सिलेक्शन होता है कहीं तो आप अहम भाव मत लाइए कि IAS हम हैं। अपने अधीनस्थ जो कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, जो भी लोग हैं, उनके साथ मिलकर काम करने का प्रयास कीजिए ताकि एक बेहतर विकल्प आप दे सके, बेहतर उदाहरण प्रस्तुत कर सके। यहाँ से हम सीख सकते हैं। आगे हम बात करेंगे, देखिए PT फैक्ट बिहार वालों के लिए है, बीपीएससी के लिए, कि बिहार विधानसभा में सीटों की संख्या दी गई है, कितना है, बहुमत कितना चाहिए, 122 विधायकों का, सत्ता पक्ष के पास 160 विधायकों की संख्या है, विपक्ष के पास 83। तो इस प्रकार के PT फैक्ट पूछे जाते हैं, तो आप लोग इसे करते चलिएगा, ठीक है। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थोड़ी सी, इसलिए थोड़ा धीरे धीरे बोल रहा हूँ और जल्दी बोल भी रहा हूँ। और थोड़ा सा देखिए, रो के जो रो के जो चुने गए हैं चीफ, उनके उनके बारे में कुछ दिया गया है, तो क्या करना आप लोग को एक बार इसे रिवाइज कर लेना, देख लेना है बस, ताकि कुछ इसके कभी ज़रूरत पड़े तो कहीं यूज़ किया जा सके, ठीक है ना। तो इसे देख लीजिएगा आप लोग, ताकि इसके जानकारी आप लोग को आपके मस्तिष्क में रहे कि हाँ इनके बारे में क्या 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 चीज़ें दी गई थी। कल देखिए बीपीएससी का बीपीएससी का थोड़ा सा आंसर राइटिंग का एनालिसिस कराया गया था, आप लोग सभी लोग जाके देखिएगा क्या आप लोग को अलग मिल रहा है, अलग मिल रहा है, किस रूप से आप लोगों को चीज़ों को अलग से कराया जा रहा है, क्या नए नए कॉन्सेप्ट दिए जा रहे हैं, जरूर देखिएगा, समझिएगा। और आंसर अधिक से अधिक अंक कैसे प्राप्त किया जा सकता है मेंस में, तो आप जाके Yukti IAS के प्लेटफॉर्म पर आप जाके देख सकते हैं। कल BPSC answer writing test one का हुआ है, ध्यान रखिएगा, टेस्ट टू का जल्द ही होगा, तो सभी चीज़ का वेट कीजिएगा। थोड़ा सा तबीयत मुझे ठीक नहीं लग रहा कल से, क्योंकि कल बहुत वर्क हो गया था, कल मैंने अट्ठारह घंटा काम किया हूँ, तो लगातार काम करने से थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं लग रहा है, तो आज उसके लिए क्षमा हूँ। कल से सभी चीज़ें सही हो जाएंगी, ठीक ना। तो आज थोड़ा रेस्ट करूँगा मैं, क्योंकि कल सुबह सात बजे से ही, छः बजे से ही लगा हुआ था। पहले अन अकेडमी पर मैंने चीज़ें को कवर किया, क्लास लिया, फिर उसके बाद कल दैनिक जागरण की क्लास हो गई ग्यारह ग्यारह बजे तक। फिर ग्यारह बजे से आप लोग साढ़े ग्यारह बजे से आपको टेस्ट शुरू हो गए दैनिक जागरण News Analysis के। उसके बाद आपको और भी मटेरियल बनाने थे, सभी चीज़ों को कवर किया।
तो जिसके वजह से फिर शाम को एनालिसिस चार तीन बजे एनालिसिस करवाया बीपीएससी आंसर राइटिंग का। उसके बाद फिर आप बहुत सी चीज़ें करानी थी, फिर क्लास रात को हो गई थी, बहुत थकावट हो गई है शरीर में, तो थोड़ा सा आज रेस्ट करेंगे, तो थोड़ा इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों को। तो कल से फिर चीज़ें एनर्जेटिक हो जाएंगी, ठीक ना। अब देखिए केस स्टडी याद रखिएगा आप लोग, आज बहुत तीन केस स्टडी आपके न्यूज़पेपर में, तो उसे आप लोग ज़रूर अच्छे से कवर कीजिएगा। देखिए कोई कितनी पराकाष्ठा को पार कर सकता है मंत्रांतरण जैसे मुद्दे पर। अब ये नहीं, इसको गलत एंगल से आप मत समझिए, किसी खास विशेष को मैं टारगेट करना चाह रहा हूँ, ठीक ना। समाज में कितनी कुरीतियाँ फैल चुकी है निचले स्तर के लोगों में, वो समझने की ज़रूरत है। एक और राष्ट्रपति राष्ट्रपति अपने सर्वोच्च योगदान को प्रस्तुत कर रही है कि समाज उससे बेहतर कैसे हो, प्रशासन तंत्र, राजतंत्र, लोकतंत्र कैसे आपको बेहतर हो, इसके लिए बात की जा रही है। गणतंत्र कितना बेहतर हो, इसके लिए बात की जा रही है। पर वहीं हम आम, हम और आप जैसे आम लोग हैं जो केवल कपड़, कप, रोटी कपड़ा मकान के लिए मरा करते हैं, ठीक है ना, उनके आचरण व्यवहार में कितना बदलाव है, कितना कितना अंतर है, सोच के देखिएगा। रीजन उसके पीछे है कि हम उन मुद्दों पर ज़्यादा अहम ज़्यादा बल दिखाते हैं जो समाज के उत्थान के लिए उतना उत्तरदायी नहीं है। अब मुस्लिम एक युवक है, युवकों ने एक युवक को अपहरण करते हैं, उनके गले में बेल्ट बांधते हैं और कुत्ते की तरह भौंकने पर मजबूर करते हैं और पीटते हैं। फिर बाद में क्या करते हैं, भीख मांगने को कहता है, मैं मियाँ भाई बनने के लिए तैयार हूँ, ऐसा बोलो। बात यहाँ नहीं है कि ये नहीं है कि किस वर्ग के द्वारा किस वर्ग के साथ क्या किया जा रहा है, ये अलग मुद्दा तो है ही, पर एक मानवीय स्वरूप में सोचिएगा, यह क्या आपके समाज में लाजमी होना चाहिए? अगर आपका भाई, पति, बहन, भाई, पति या तो बेटा ऐसा कर रहा है, तो क्या उस समाज में जो माता पिता उसके संबंध के लोग हैं, इनको विरोध अपने स्तर पर करना या नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? आपसे मैं प्रश्न पूछता हूँ, क्या मानवीय भरा इतना गिर चुका है एक वर्ग के द्वारा दूसरे वर्ग के प्रति या दूसरे वर्ग के द्वारा पहले वर्ग के प्रति, कि इस प्रकार का ऐसे नहीं कि हिंदू वर्ग में ऐसे नहीं किए जाते, समाज में ऐसी घटनाएं हिंदुओं के द्वारा वर्ग के द्वारा कुछ युवकों के द्वारा किया जाता है, कुछ संकीर्ण मानसिकता के लोगों के द्वारा। तो मैं पहले याद है कि एक केस स्टडी बता रहा था जिसमें बलात्कार के मामले में मैंने क्या बताया था कि अगर ऐसा कोई घटना करता है तो उसके परिवार के द्वारा इसका विरोध सबसे पहले किया जाना चाहिए, तभी समाज है, तब कानून व्यवस्था, नहीं तो समाज के तौर पर जब तक कि उसे परिवार के तौर पर सपोर्ट मिलता रहेगा, वो व्यक्ति विशेष कोई भी हो, ए प्लस बी या किसी खास धर्म, किसी विशेष धर्म या किसी विशेष पंथ का हो, उसको समर्थन मिलेगा घर से, तो वो बार बार ये गलतियां करेगा।
सामाजिक सामाजिक बहिष्कार नहीं होगा, वो करता रहेगा। तो याद है मैंने बोला था, तो इसे इसी संदर्भ में समझने का प्रयास कीजिएगा। याद है कुछ पर दिन पहले दिल्ली में किसी साक्षी लड़की की हत्या कर दी गई थी, मार मार के चाकू से घोप घोप के। तो जो लड़का था बुआ के घर भागा था, अपनी बुआ के घर, और वो भी मुस्लिम था, याद है। तो उस बुआ के द्वारा उस मुस्लिम युवक को जब पता चला तो उस बुआ के द्वारा ये बयान दिया गया, इससे जो भी सजा हो सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए। जब तक आपके घर से विरोध नहीं होगा ना, वो मुस्लिम हो या हिंदू या कोई और अन्य वर्ग हो, तब तक ये सब कल्चर समाप्त नहीं होंगे, ये सब व्यवस्थाएं समाप्त नहीं होंगी। सोच के देखिएगा, ये मानवीय व्यवहार को तार तार करने वाला केस स्टडी है। इसे समझने का प्रयास कीजिए। बाकी चीज़ें हैं साइड की बात है, उसमें समाज ने क्या किया, प्रशासन ने क्या किया, सभी के ड्रॉबैक प्रश्न चिन्ह तो किए ही जाएंगे, पर अपने व्यक्तिगत स्तर पर सोचिएगा। अगर मान लीजिए जिस युवक के परिवार होंगे उनको पता चला होगा ना, वीडियो जब होगा तो उस उन्होंने क्या किया, उन्होंने जाके पुलिस के पहले कंप्लेन करवाई, उन्होंने अपने समाज में जाके बात रखी कि नहीं मेरा बेटा, मेरे जो शहजादा है ना ऐसा किया, ये गलत तकनीक अपना रहे। तो सभी अपने अपने मज़े में लगे हुए हैं, तो सोसाइटी ऐसे ही रहेगी। और हम विश्व भारती बनने को के उतावले हैं कि हम विश्व में सबसे बड़े लोकतंत्र को प्रतिनिधित्व करेंगे। हम हैशटैग पचहत्तर चला रहे हैं, एट द रेट पचहत्तर चला रहे हैं, जिससे हम बेहतर लोकतंत्र का निर्माण करेंगे। और धरातल पर ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट आपको एक केस स्टडी और मैं पढ़ाऊंगा जिसमें ऑनर किलिंग के संदर्भ में देखने को मिला है। तो जी ये सब चीज़ आपको समझना होगा। जहाँ घटना हो रही है, अगर उस घटना से संबंधित लोग उसका विरोध नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब सिस्टम खराब नहीं है, सिस्टम में जो लोग हैं जो मानवीय व्यवहार पर अपना कार्य आचरण करते हैं उनको, उनमें प्रॉब्लम, उनमें सुधार लाने की जरूरत है। तो यहाँ पर समझने की बात कीजिए। बाकी कहानियाँ लिखी है उस पर मैं नहीं जाऊँगा कि कैसे क्या इसको सज़ा मिलेगा, क्या हुआ नहीं हुआ, कहानियाँ क्या थी, मैं उस एंगल पर जाऊँगा ही नहीं, नहीं तो मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हो जाएगा। मैं यहाँ केवल मानवीय व्यवहार की बात कर रहा हूँ। वो हिंदू के तरफ से भी ऐसा किया जाता तो भी मैं यही बात बोलता, किसी मुस्लिम को अगर गले में पट्टा डाल के ये सब बातें बोलता तुम हिंदू बन जाओ, जय श्री राम लगाओ, तो मैं भी यही बात बोलता, जो बात मुस्लिम के लिए मैं कर रहा, क्योंकि मानवीय व्यवहार में दोनों समान है, ठीक ना, दोनों समान आचरण करना है। तो यहाँ पर बातें समझने को आप समझिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, कल एक स्टूडेंट के द्वारा एक क्वेश्चन किया गया था, आप अपना आईडी अपना थोड़ा सा नाम चेंज कर लीजिए क्योंकि आप एक्टिव स्टूडेंट हैं, आप एन एस सी आई क्या से आईडी से यूज़ कर रहे हैं तो पता नहीं चल पाता है। और जो एक्टिव स्टूडेंट होते हैं उनका नाम मुझे जानने का हक होता है, रीज़न उसके पीछे है कि उनका उदाहरण मैं पेश कर सकूं। तो प्लीज़ आप जो भी हैं अपना ओरिजिनल आईडी नेम लिख लीजिएगा, ताकि हम समझ सकें कि आप कौन व्यक्ति हैं, ठीक ना। और ऐप डाउनलोड किए होंगे तो उस आईडी को भी बता दीजिएगा आज कमेंट सेक्शन में, ताकि आप पर विशेष नज़र रहे कि आपका अगर कोई प्रश्न हो, क्यूरी हो, तो मैं आपको सॉल्व आउट कर सकूँ। जो लगातार मेहनत करेगा उसके लिए मैं 24 आवर अवेलेबल हूँ, 27 डेज याद रखिए, 24 आवर इंटू सेवेंटी डे में अवेलेबल हूँ। और जो नहीं मेहनत करते मैं उनको एक मिनट का भी समय नहीं देता, मैं फालतू बर्बाद नहीं करता। इसलिए उनके द्वारा प्रश्न किया गया था कि इस प्रकार के फिल्म जो बनते हैं, जो किसी के धार्मिक आहत को मंजूरी, धार्मिक आहत पहुंचाते हैं, धार्मिक भावनाओं को आहत पहुंचाते हैं, या इस प्रकार से कोई, इसे राजी कैसे हो जाता है, इन्हें कैसे प्रमाण मिल जाता है, ये सब बातें उनसे द्वारा की गई थी। मूल में वही था कि उनको कैसे इनको मिल जाता है कि फिल्म क्रिएट कर पाए, बना पाए, समाज में से कैसे उनको मिल जाता है, यही सब प्रश्न उनका था मूल रूप से समझा जाए तो। तो याद होगा मैंने कभी चर्चा किया था, अगर आप पहले से जुड़े होंगे, मैंने चर्चा किया था कश्मीर फाइल्स पर और द केरला स्टोरी पर भी, और उससे पहले आपको रानी रानी पद्मावती के संदर्भ में जो फिल्म आई थी उनके संदर्भ में बातें की थी। आर्टिकल उन्नीस ए के बारे में चर्चा किया था, याद होगा आप सभी को आर्टिकल उन्नीस ए के संदर्भ में। तो देखिए, आपका सामाजिक और संवैधानिक अधिकार क्या है, उसके बीच आपका जो परमानंद बोर्ड है एक्ट, एक्ट के तहत निर्मित किया गया, उसके अधिकार क्या है, इसको समझने की जरूरत होगी। एक्ट परमानंद एक्ट ये देखता है ना कि उसमें जो कंटेंट है, उसमें जो कंटेंट है किसी प्रकार का अश्लील तो नहीं है, ताकि उसे ए, ए प्लस, बी और सी के ग्रेड में रख सके, ठीक है ना। तो वो केवल इसी संदर्भ में देखता है, ऐसा कोई सीन तो नहीं जिससे बाल अधिकार संरक्षण के नियम का उल्लंघन करता है। साथ ही साथ ऐसा कोई तो सीन नहीं है जो महिलाओं के उत्पीड़न को प्रभावी रूप से दिखा रहा है। तो ये सब तथ्य के आधार पर प्रमाणन दिया जाता है। अब ध्यान रखिएगा, प्रमाणन बोर्ड जो है बस अपने एक्ट के विधानों के तहत बंधा हुआ है, पर जब एक्ट जो प्रमाणन दिया जाता है फिल्म हस्तियों जो बहुत से समूह में संगठन में लोग होते हैं उनके द्वारा दिया जाता है किसी फिल्म को कि वो सही है, उसे ग्रेड कर दिया जाता है। उसके बाद फिल्म जब आती है ना तो जनता उस पर निर्णय लेता है कि उसे देखना या नहीं देखना है। आदि पुरुष पे इतना विवाद हुआ है, अभी फिर भी ये 360 करोड़ रुपया कमा गई है। तो ध्यान रखिएगा ऐसा क्यों होता है। तो दो तीन चीज़ जानिएगा, बिजनेस ट्रेंड ये है, बिजनेस कैसे चलाना, या तो पूरा विवाद कर दो फिल्म को शुरुआत होने से, ताकि इस पर सभी लोग आंखें टिका के खड़ी रखें तो फिल्म है क्या, पहले संदर्भ समझने का प्रयास कीजिएगा। दूसरा, यह अब नया ट्रेंड चल चुका है फिल्म प्रमोशन का। वैसे बहुत से मूवी हैं जो पहले विवाद कुछ दे दिया जाता है, और उसका मार्केट में जब ब्रांडिंग हो जाती है तो ऑटोमेटिक वो फिल्म को सीन हटा दिया जाता है। जैसे हाल ही में शाहरुख खान की फिल्म में भी देखा गया, कुछ भगवा रंग था जिसके आधार पर बिकनी पहना के चीज़ें की गई थी। उस पर एक बच्ची का मैंने वीडियो देखा था सोशल मीडिया पर, बहुत अच्छी वीडियो थी, वो समझने के लिए था, आप लोग अगर देखे होंगे। उस वीडियो में सवाल ये किया गया था ना, तुम बॉलीवुड के लोग अपनी अपनी प्रस्तुतिकरण के अधिकार को लेकर तुम किस नग्नता की क्या नाच नाच रहे हो। अर्थात कहने का अर्थ बच्ची का यह था कि तुम तो बॉलीवुड के बारे में तुम तो क्या बोल रहे हो, तुम निर्माण के निर्माण के लिए कुछ भी प्रस्तुत कर दे रहे हो। जैसे अब आप उस फिल्म में देखते हैं जो मूवी में नायिका थी उनके द्वारा डांस कैसा किया गया था, बिकनी पहन के किस तरीके से किया गया था, उससे क्या होता है, समाज में गलत प्रवृत्ति बढ़ती है और गलत प्रवृत्ति महिलाओं के प्रति बढ़ती है तो आप बलात्कार जैसे मामले देखते हैं। उस बच्ची का वीडियो आप सर्च कीजिएगा तो आपको नज़र आ जाएगा, उसका दर्द समझ में आएगा। तो इसी प्रकार से हर फिल्म में होनी चाहिए, बातें की जानी चाहिए। अब आदि पुरुष में हम बात करते हैं, आदि पुरुष पर ऐसा क्यों ऐसा विवाद हुआ है, तो ध्यान रखिएगा हमारी संस्कृति हमारी पहचान है। मैं एक हैशटैग ट्रेंड चला रहा हूँ यूट्यूब पर, मैं यूट्यूब पर नहीं ये ट्विटर पर, जहाँ पर मैंने मनोज मुंतशिर जी को, बॉलीवुड को, आदि पुरुष फिल्म मेकर को टैग करके ये चीज़ें भेजा है और दो तीन दिनों से मैं इस पर एक्टिव हूँ, उस पर रिस्पॉन्स आ रहे हैं लोगों के धीरे धीरे। मैं पर्दाफाश करने के लिए जो चीज़ें कर रहा हूँ कि आप सहिष्णु होने का अर्थ यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप अपनी संस्कृति की है ना, संस्कृति के साथ जो छेड़छाड़ है उसको बर्दाश्त करिए। आप कोई भी हो, कितने भी बड़े पद पर हो, किस भी, किस भी अधिकार को लेकर चलते हो, आप हमारी संस्कृति को ना तनिक भी बदलाव नहीं कर सकते हैं जो सकारात्मक रूप से प्रस्तुत है। नकारात्मक है तो मैं ऑटोमेटिक बोलता हूँ सुधार होना चाहिए। और पहले भी मुझसे सुने होंगे आप मेरे लेक्चर में कि मैं नेगेटिव बदलाव को, जो नेगेटिव होते हैं उसके बदलाव के पक्ष में हूँ। पॉजिटिव बदलाव, राम का चरित्र है ना आदर्श स्वरूप में है, सीता का स्वरूप, माता सीते का स्वरूप आदर्श रूप में है, लक्ष्मण का स्वरूप आदर्श स्वरूप में है, जो आज के समाज का ना को मार्गदर्शन देती है। हनुमान का चरित्र आदर्श स्वरूप में है। इसमें तनिक भी छेड़छाड़ का अर्थ है वर्तमान जो समाज है उसकी जो मान्यताओं को है ना तार तार कर देना। ऐसे ही हम आधुनिकीकरण में जी रहे हैं। ये सब चीज़ें हम कहाँ से कहाँ तक ले गए आप लोगों को पता है। हमारा जो पहनावा साड़ी हुआ करता था, हमारा पहनावा जो पुरुषों में धोती हुआ करता था, आज बिकनी और पैजामे पर आ गए, बम बमचम पर आ गए हैं। सोच के देखिएगा। अब बीहड़ की तरह हम लोग कहाँ बैठ जाते हैं? खुले में बैठ जाते हैं, जो भारतीय संस्कृति की पहचान नहीं है। भारतीय संस्कृति की पहचान उसके विरासत से है और हमारे विरासत में आपको कभी सिंधु घाटी सभ्यता में, मौर्य साम्राज्य में ऐसी चीज़ें नहीं मिलेगी जो आपको फूहड़गिरी दिखाती होगी। कुछ कलाकृतियों का कोई उदाहरण देंगे ऐसा मिला है तो उसके संदर्भ को बिना समझे आप लोग बातें नहीं कीजिएगा, क्योंकि मैंने कला संस्कृति पर कल बीपीएससी में लेक्चर दिया तो कुछ चीज़ें बताई थी। जब तक किसी संदर्भ का बेहतर आकलन करने की क्षमता ना हो तो उस पर विचार प्रस्तुत नहीं करने चाहिए, सबसे पहले ध्यान रखिएगा। तो जब परमानंद इसे दे देता है तो जब तक आप जैसे जनता, हमारे जैसे जनता इसको जब तक प्रमोट नहीं करेगी तब तक इसका मजाल है कोई इस प्रकार का फिल्म बना दे। अब सोच के देखिए, 360 करोड़ 370 करोड़ फिल्म कमा ली, केवल इसलिए कि लोग एक्सपेरिमेंट करने के लिए इसके देखने के गए थे। और ख़ासकर सहिष्णु हिंदू लोग जो एक्स्ट्रा हिंदू बनने का प्रयास करते हैं कि हम बहुत सहिष्णु हैं, उसे समझने की ज़रूरत है। आपकी विरासत को बॉलीवुड कई वर्षों से लगातार चिन्हित कर रहा है, जहाँ पर गुंडों को क्या दिखाता है, तिल, तिलकधारी दिखाता है, जनेऊधारी दिखाता है, ठीक है ना। इसका अर्थ यह है कि आपके जो भी सनातन के लोग हैं उसमें इस प्रकार की प्रवृत्ति पाई जाती है। और दूसरे वर्ग का मैं चर्चा नहीं करूंगा, अच्छी बात है, उनको प्रमोट करना चाहिए, उनके अच्छे आचरण को। तो हमेशा गुंडा और इस प्रकार की प्रवृत्ति जो करता है, क्या वो तिलकधारी होगा, जनेऊधारी होगा? सोचने वाली बात है। आपके जनरेशन में वो कमियां ये ला के दे रहा है जहां पर आप उसका समाधान अपने जीवन में रह के नहीं कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा, इसका जीता जागता एग्जाम्पल मैं अभी आपको दूंगा आगे। लिव एंड रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट आप लोग सुने होंगे, भारत में ऐसा कुछ था नहीं। आपको लिव इन रिलेशनशिप आज से पंद्रह साल बीस साल पहले किसी ने सुना होगा? अपने पापा से, अपने भाई से, अपने बड़े बुजुर्ग से जाके पूछिएगा, बाबा लिव इन रिलेशनशिप, पापा लिव इन रिलेशनशिप का कॉन्सेप्ट आपने सुना है? दो चमाटे दम गाल पर रसीद हो जाएंगे तुरंत। क्यों हमारे भारतीय संस्कृति में ऐसी परंपरा थी ही नहीं। यह पश्चिमी संस्कृति है जिसको देखते हुए बॉलीवुड और अन्य प्लेटफॉर्मों के द्वारा इसको बार बार दिखाया गया और आज है ना समाज का ये अभिन्न अंग बनता जा रहा है। ध्यान रखिएगा, हाल ही में एक केस स्टडी आया जिस पर एक न्यायालय में, आज के न्यूज़पेपर में मैं नीचे कवर करूंगा, इसी को लेकर तार तार किया गया। ऐसे ही बहुत से कुरीतियां आपके समाज में इन बॉलीवुड के द्वारा दिया जाता है और इसको बड़े चाव से आप और हम जैसे लोग जाके देखते हैं थिएटर में पॉपकॉर्न खाते हुए। हालांकि मैं थिएटर नहीं देखता हूँ, आज तक अपनी लाइफ में फिल्म में जाकर दो दो मूवी देखा हूँ बस।
एक आपको गदर और दूसरी एक जो ऋतिक रोशन की मूवी आई थी जादू, कौन मूवी था वो, दो ही मूवी जाके देखी हूँ, देखा हूँ आज तक, उसके आज तक कोई मूवी जाके नहीं देखा हूँ हॉल में। बस ध्यान रखिएगा, आप उन आचरणों का व्यवहार मत करिएगा जो आपके संस्कृति को प्रभाव डालता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखिएगा, बाकी कहानियाँ हम बाद में करेंगे, नहीं तो लंबा हो जाएगा वीडियो। अब एक बड़ा मज़े वाली मज़े वाली बात है, थोड़ा सा न्यूज़ सुनिएगा, ये ऐसे ही मजाक के तौर पर। दूल्हा नहीं बता पाया पीएम का नाम तो देवर के साथ साथ फेरे लिए एक महिला लड़की ने। अब बताइए आप लोग का आईक्यू जी के तेज होना चाहिए, जो लड़कों लोग लड़के जो है आईक्यू अपना तेज रखिएगा। लड़कियां वैसे भी सवाल पूछ रही हैं, तो किसी दिन आपसे ब्रिटेन का प्रधानमंत्री पूछ दिया गया और अमेरिका के रक्षा मंत्री पूछ दिया गया, तो अगर जवाब नहीं देंगे तो कोई लड़की आपसे शादी नहीं करेगी। तो ये जोक सपाट है, तो इसे थोड़ा एक्टिव अपना जीके स्ट्रांग कीजिए, मतलब यही कहने का है। तो, तो शादी भी अब रुक जाए, नौकरी तो नहीं मिल रही है और शादी भी नहीं मिले, शादी भी नहीं होगी, तो समस्या विकट है और <laughs> सोचने वाली है, ठीक ना। और वो व्यक्ति कौन होगा, किस तरीके से होगा, आप समझिएगा। चलिए आगे हम बात करेंगे। एक केस स्टडी यहाँ देखिए क्या, बेटी और उसके प्रेमी की हत्या कर शव को मगरमच्छों से भरी चंबल नदी में फेंकी। ऐसा मामला आया मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में, जहां पर प्रेमी प्रेमिका को गोली मारकर पहले हत्या की जाती है। परिवार की प्रतिष्ठा के नाम पर लड़की के स्वजनों ने हत्या कर दोनों को शवों को चंबल में फेंक दिया ताकि मगरमच्छ और घड़ियाल उन्हें निवाला बना ले और साक्ष्य मिल जाए। समाज का एक कुरूप चेहरा ये भी है कि जहां हम समानता की बात करते हैं, जहां पर स्वतंत्रता की बात करते हैं, जहां पर स्व निर्णय की बात करते हैं, बड़ी बड़ी कॉन्सेप्ट की बात करते हैं न्यायालय के द्वारा, शासन प्रशासन के द्वारा, वहीं समाज के दूसरी तरफ ऐसे भी वर्ग हैं जो स्वजन स्व अपने प्राण और प्रतिष्ठा सबसे इम्पोर्टेंट मानते हैं, परिवार की प्रतिष्ठा सबसे इम्पोर्टेंट मानते हैं, ताक ताक कर देते हैं। देखिए हर चीज़ के नेगेटिव पॉजिटिव पॉइंट है। लड़की भाग कर शादी कर रही है तो ये भी सही बात है कि किसी परिवार के जो माता पिता 18 वर्ष तक पाला है जिसे, तो ये केवल इस आधार पर नहीं जा सकती कि वो 18 वर्ष पूरा हो गया, केवल परिवार केयर टेकर नहीं हो सकता। मैंने उस दिन भी बताया था, आप लोग को याद होगा तो। अब ये भी नहीं अधि, अधिकार होता है किसी ने किसी परिवार को कि केवल अपनी प्रतिष्ठा के आधार पर उस लड़की का उस लड़के का हत्या कर दे। तो दोनों के अपने अपने स्वरूप है, समझने का प्रयास कीजिएगा। हम और आप जब बेहतर समाज की बात करते हैं ना, तो वहाँ संवाद का कॉन्सेप्ट होना चाहिए। क्या समझे? संवाद का कॉन्सेप्ट होना चाहिए और उस संवाद में सबसे बेहतर विकल्प ढूंढने का प्रयास करना चाहिए। आप या तो पूरी तरह बदल लो अपनी नीतियों को या पूरी तरह उसी आचरण के साथ चलो। जब आपकी लड़की प्रेम प्रेम में थी, प्रेम के गलियों में घूम रही थी, तो क्या आपको इस बारे में नहीं पता था कि मेरी बच्ची मेरे लड़के क्या कर रहे हैं? था पहली ही पहली ही दफ़ा आपको पता चला होगा, उसी दिन इसका विरोध करते हैं या उसे इस प्रकार का आचरण व्यवहार करते कि इस सब चीज़ों में फंसती ही नहीं। जब चीज़ें सर से पानी ऊपर चला गया, जब रिश्ते इस तरीके से बदलाव आए जहाँ लड़का लड़की मजबूर हो गए विवाह करने के लिए, भाग कर शादी करने के लिए, तो ये स्थितियाँ कहीं ना कहीं आप पर ही प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है। तो आप समझने का प्रयास कीजिएगा, केवल परिवार की प्रतिष्ठा के नाम पर कोई लड़की और स्वजन की हत्या कैसे किया जा सकता है? तो इसके लिए समाज का एक क्रूर चेहरा भी यह भी है। जैसे केस स्टडी से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा तो प्रश्न आपको आइएगा। हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गया, अभी जो चीज़ें आगे क्वेश्चन है, जो मैं हाल ही में इंटरव्यू के लिए गया था एटूरिया में, तो जहाँ पर एक पूर्व आईएएस थे वो आए थे ना, मैंने बताया था आपको, वहाँ पर उनके द्वारा इसी से संदर्भित प्रश्न पूछा गया था इस टॉपिक से, जहाँ पर लड़का लड़की स्वतंत्र है विवाह करने के लिए, तो परिवार यहाँ कहाँ स्टैंड करता है। तो मैं उस क्वेश्चन को भी रिपीट करूँगा, वेट कीजिएगा। चलिए नीचे आ जाते हैं, कहाँ गया उसको हम देख लेंगे, उसके बाद उसको हम आगे चर्चा करेंगे। देखिए लिव इन रिलेशनशिप, देखिए हाई कोर्ट शादीशुदा महिला को दी लिव इन पार्टनर के साथ रहने की अनुमति। देखिए वो इंटरव्यू बोर्ड में जो पूर्व आईएएस थे उनके द्वारा यही सवाल किया गया था। एक महिला कैंडिडेट आई थी, उनसे या सीडीपीओ का इंटरव्यू चल रहा था, उसमें उनसे पूछा गया कि लिव इन रिलेशनशिप आपको पता है, तो उनके द्वारा बताया गया हाँ। इसमें परिवार क्या है, परिवार का एग्जिस्ट क्या है, शादी विवाह फिर क्या मायने रह जाते हैं, मूल्य है आप लिव इन रिलेशनशिप में रह के विवाह करें या परिवार के साथ एक जो विवाह प्रक्रिया उसमें उसमें आप अपना जो विवाह करते हैं वो एक प्रक्रिया के तहत करिए। इसमें पति पत्नी का रिश्ते का जो एग्जिट है, स्टैंड है, वो कहाँ होगा। तो यह सब प्रश्न देखिए बनते हैं, बस आपको एक कितना एक्टिव मोड में आप काम करते हैं। देखिए कोई लगा सकता है कि आपसे ऐसे भी प्रश्न किए जा सकते हैं, अनुमान कि पूर्व आईएएस के द्वारा इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। ये महिला के साथ आता है, महिला कैंडिडेट पुरुष कैंडिडेट, तो इनसे लाजमी सवाल बनता है कि वर्तमान में जो घटनाएं घट रही हैं इसमें युवा वर्ग का क्या मानसिकता है या कैंडिडेट क्या सोच रहा है इस मामले में। केवल एक सामाजिक पक्ष सोच रहा है, केवल एक कानूनी पक्ष सोच रहा है, क्या एक संवैधानिक पक्ष सोच रहा है। तो इस महिला के द्वारा संवैधानिक पक्ष बताया गया, ठीक है, सामाजिक पक्ष के बारे में बात ही नहीं कही गई। तो उन पूर्व आईएएस के द्वारा ये बताए बातें भी की गई कि इसमें सामाजिक पक्ष भी तो अहम है ना, नहीं तो केवल संवैधानिक पक्ष और कानूनी पक्ष को ही हम बल देंगे तो हमारा जो समाज है वो कहाँ एक्सटेंड करेगा, फिर तो ये संस्था समाप्त हो जाएगी ना, विवाह जैसी संस्था समाप्त हो जाएगी। तो इसके लिए उसका जवाब उसके पास नहीं था। तो देखिए आपको मैं यही चीज़ समझाता समझाया पिछले एक साल से ये ये समझा रहा हूँ कि आपको किताबी ज्ञान नहीं रखना है, आपको ग्राउंड लेवल पर चीज़ें समझनी होगी कि समस्या कहाँ है, किस तरीके से आपको उसको हैंडल करना है। अब देखिए उसने किताब में सभी जगह पढ़ा है संवैधानिक अधिकार क्या है, कानूनी अधिकार क्या है, पर कानूनन कानून और संविधान से ऊपर हमारा समाज है ना, नहीं है? बताइए तो है या नहीं है, पहले इसे बताइए। धरातल वे पर हम पढ़ने और पढ़ाने के लिए इसे मानते हैं कि संविधान हमारा सर्वोच्च है देश में, पर समाज आज भी उन नियमों से चलता है जो पूर्ववर्ती है, अर्थात पहले से सदियों से चली आ रही है। जब इससे उल्लंघन हो जाता है तब जाके हम संविधान और कानून की बात करते हैं, नहीं तो यही प्रथम दृष्टया समाज के जो बने नियम है वही काम होते हैं। जैसे अभी आपको देख रहे हैं ऑनर किलिंग के मामले में देखे होंगे, वो सब नियम बने हुए हैं ना, और वो कहीं ना कहीं प्लस और माइनस के तौर पर हमारे समाज आसपास में है शामिल आज भी। तो लिव एंड रिलेशनशिप क्या करता है, सामाजिक ताना बाना को खराब कर रहा। तो प्रश्न यहाँ से किया गया था उनसे, उनके पास कोई जवाब नहीं था इसके लिए। तो आप ध्यान रखिएगा कैसे ताना बाना डैमेज हो रहा है। अब देखिए उत्तराखंड में स्थित एक नैनीताल हाईकोर्ट में एक मामला आता है जहाँ पर बंदी प्रत्यक्षीकरण या आपको याचिका दायर कर दी जाती है। और ये पूछूंगा नहीं मैं बंदी प्रत्यक्षीकरण होता क्या है, क्योंकि आप लोग बहुत तेज हैं, आप लोग उत्तर जानते होंगे उम्मीद करता हूँ। अब इसमें क्या हुआ, जिम ट्रेनर पत्नी अदालत पेश किया जाता है, जिसमें जिम ट्रेनर के द्वारा बोला जाता है ये पत्नी हमारे 10 साल के बेटे और 6 साल की बेटी छोड़कर अपने किसी प्रेमी के साथ जाके लिव इन रिलेशन में रह रही है, अपने पार्टनर के साथ। तो देखिए बातें यहाँ हुई कि न्यायालय में यह एक्सेप्ट करती है महिला प्रत्यक्ष रूप से कि मैं रहना चाहती हूँ क्या लिव इन रिलेशन में, ठीक है ना, लिव इन रिलेशन में रहना चाहती हूँ, मुझे स्वतंत्रता है संवैधानिक तौर पर, बिल्कुल स्वतंत्रता है, आप किसी के साथ आचरण व्यवहार के साथ रह सकते हैं, जीवन यापन कर सकते हैं, पर उसके पीछे आपने क्या छोड़ा ये इम्पोर्टेंट है ना, क्या आप आगे दे के जाएंगे ये इम्पोर्टेंट है। केवल अधिकार और स्वतंत्रता के बल पर आप समाज में गलत मैसेज दे के जाइए ये जरूरी तो नहीं ना है, समझने का कोशिश कीजिएगा। और न्यायालय ने क्या बोला कि लड़की चाह रही है, महिला चाह रही है कि हम लिव इन रिलेशन में रहे, स्वेच्छा से रह रहे हैं, तो यह उसे परमिशन भी देते हैं, क्योंकि न्यायालय के पास अपने कानूनी सीमाएं हैं।
कानूनी सीमाएं हैं, पर समाज इसमें दायित्व निर्वहन करेगा ना। अब सोच के देखिए, वो दस साल की एक बेटे और कितने छः साल की बेटी को, इसके रिलेशनशिप मान के चलिए बारह साल पहले शादी हुआ हो, कम से कम मान के चलिए किसी पुरुष के साथ महिला बारह साल रहती है और वो ये केवल यह आधार बोल के चले जाती है कि पुरुष ने मेरे साथ क्या किया है, दुर्व्यवहार किया है। दुर्व्यवहार का अर्थ हो सकता है बहुत सेंस में। तो यहाँ पर महिला की स्वतंत्रता जरूरी है कि वो अपने दुर्व्यवहार से बचने के लिए वो निर्णय ले सकती है, पर समाज में इस बच्चे का क्या अस्तित्व होगा आप इसका निर्धारण कीजिए, दोनों बच्चे का। हाल ही में घटना आप देखेंगे यूट्यूब पर या तो सोशल मीडिया पर, एक राजस्थान का मामला था जहाँ पे एक बच्ची हंग, दो बच्चियां थी जो हुंकार रो मार मार के रो रही थी, उसकी माँ किसी प्रेमी के साथ विवाह कर ली थी, है ना। तो उससे क्या समाज में इस बच्चे का अस्तित्व क्या होगा, समाज में इसे क्या स्थान प्राप्त होगा, समाज में इस बच्चे से संबंधित जो भी समाज में जो बच्चों को लेकर जो मानसिकता डेवलप होगी वो क्या होगी, अब इसे किस प्रकार के ताने से गुजरना पड़ेगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। आपको बिल्कुल ही अधिकार नहीं दिया जाता है जिसके आधार पर आप गलत आचरण व्यवहार को प्रस्तुत करें, ठीक है ना। इसे समझने का प्रयास कीजिएगा। इसमें कहीं ना कहीं हम और आप दोनों सभी लोग शामिल होते हैं, जिसमें मैं भी जीता जाता हूँ एग्जाम्पल हूँ, जिसको मैं पिछले सोलह साल से ढो रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें देखिए, समाज के प्रति जब दायित्व आप निभाते हैं तो आपके कार्य आचरण में व्यवहार में परिवर्तन लाना ही होता है। मैं भी किसी दौर में कहीं था, दो हज़ार नौ से ही चीज़ों को लेकर चल रहा था। दो हज़ार चौदह में उस लड़की की शादी हो जाती है, मेरा परिवार उसका परिवार एग्री नहीं होता है, केवल सामाजिक प्रतिष्ठा को लेकर। तो क्या मैंने ऐसे कोई कार्य किए जिसके आधार पर समाज में कुछ कुरीतियाँ उत्पन्न हो? नहीं किया। हाँ, पर दो हज़ार नौ के बाद किसी लड़की के साथ मैंने अपना आगे एक्सटेंड नहीं किया लाइफ, आज तक अकेला सिंगल चीज़ों को कर रहा हूँ और करूँगा आगे भी, क्योंकि मेरी, मेरी सोच विचार ऐसे ही है कि समाज के प्रति अपना महत्व क्या आप दे के जाएंगे। कल मरिएगा तो आपके कंधे के पीछे कैसे लोग शामिल होंगे, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट। मैं इस चीज़ पर बल देता हूँ, न कि मेरे जन्मदिन पर कितने लोग मुझे विश कर रहे हैं, कितने लोग मेरे साथ शेयरअप कर रहे हैं, पार्टी मना रहे हैं, ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी यह है कि आप जब मरते हो, आपका जब अंतिम संस्कार होगा, उस प्रक्रिया में आपके साथ कितने लोग ऐसे शामिल हैं जो आपके आचरण व्यवहार से और आपके आदर्श से प्रेरित हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इन सब चीज़ों को लेकर समझने का प्रयास कीजिएगा कि समाज इम्पोर्टेंट है, समाज के जो तथ्य है वो इम्पोर्टेंट है, उसमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पॉइंट है। याद है मैं आप लोग एक बुक लिख रहा हूँ जिस, जिसमें मैं बार बार आप लोगों को चर्चा करता हूँ, The society the society the murderer and rapist, मैं अपने ही अपने ही केस स्टडीज उसे लिख रहा हूँ। तो ध्यान रखिएगा, जो नकारात्मक है उस पर प्रश्न चिन्ह कीजिए, जरूर कीजिए और होना भी चाहिए, उसमें सुधार के सारे विकल्प तलाशने की जरूरत है, पर जो पॉजिटिव है उसको बढ़ावा दीजिए। तो समाज ऐसे ही निर्माण होता है बेहतर समाज का, नहीं तो स्थितियां बद से बदतर हो जाएगी। लोग यहाँ खुद को मारकर खुद को काटकर खाने को प्रेरित रहेंगे और यह समाज का अंतिम एक्सटेंड नहीं है, बस इसे ध्यान रखिएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करेंगे कहानियाँ। आप लोग स्वयं निर्धारित करता है आपको क्या करना है, कैसे करना है। चलिए एक प्रश्न आप लोग जो लगातार लिखते हैं, मेंस आंसर राइटिंग करते हैं और जो आंसर क्वेश्चन दैनिक जागरण लिख के भेजते हैं उन स्टूडेंटों के लिए है। आपको पाठ्यक्रम में परिवर्तन की हठधर्मिता, आपको मैंने टॉपिक किया था कवर, एनसीईआरटी में जो बदलाव हो रहे हैं पाठ्यक्रम में उसके सकारात्मक नकारात्मक प्रभाव के बारे में चर्चा किया था। देखिए आज एक फिर एक लेख आया है, इस लेख को आप लोग पढ़िएगा, उसके बाद अपनी अपनी राय बताइएगा, ज़्यादा नहीं, सौ से डेढ़ सौ शब्दों में आप अपनी अपनी राय लिखकर Yukti IAS का जो ऐप है वहाँ पर कम्युनिकेशन ग्रुप होगा, जो सभी लोग जुड़े रहते हैं, जो भी ऐप डाउनलोड करते हैं वो लोग जुड़े रहते हैं, उस ऐप में आप लोगों को सेंड कर देना है रात के 10 पीएम से पहले। इस लेख के बारे में एनसीईआरटी पाठ्यक्रम के बारे में जो पहले पढ़ाई गया और इस लेख को पढ़ने के बाद आप में क्या समझ विकसित हुई है इसे समझने का प्रयास करूंगा आज मैं। क्या चीज़ें दशाएं जो दिशा में आप लोगों को बताया जा रहा है क्या समझ पा रही है या नहीं समझ पा रही है, एक नया एक्सपेरिमेंट किया जाएगा। अब वीक में एक या दो दिन मैं आप लोगों से आपके ही किसी टॉपिक को क्वेश्चन के तौर पर दे दूंगा लेख में और उसका उत्तर आप लोग लिख के भेजना है, ताकि सबकी अपनी अपनी विचारधारा होगी तो उसे समझने का प्रयास किया जाएगा। ठीक है ना। चलिए हम बात करेंगे फिर भारत की महत्ता समझता है अमेरिका। तो जो चर्चा मैंने पहले दो दिन से कर रहा हूँ, तीन दिन से कर रहा हूँ, महत्ता हाल ही में नई विदेश नीति के संदर्भ में भी चर्चा हुई है, एनसीईआरटी के प्रश्न में भी पूछा गया है, मेंस आंसर राइटिंग में सभी जगह अमेरिका अमेरिका भारत भारत हो रहा है, उसमें कुछ बातें की गई जो लगातार ये पहले से हो रही है, तो कुछ स्पेशल यहाँ नहीं है, इसको बस देखना आप लोगों को, पहले के न्यूज़ के साथ एक बार टैली कर लीजिएगा, ठीक है ना। हम लोग कल के बाद बात करेंगे, कल जब अमेरिका में इनका स्वागत हो जाएगा, नए नए क्या क्या उभर के आए हैं मिशन में, उस पर चर्चा करेंगे, ठीक है ना। अभी बस आप लोगों को क्या करना है, इस लेख को पढ़ लेना, पहले के जो चीज़ें एक्सप्लेन की गई उसके साथ टाई अप कर लेना है, जिसमें भारत अमेरिका के बदलते स्वरूप की चर्चा की गई, जो मैंने पहले भी चर्चा कर दिया। भारत चीन के रिश्ते की बात की गई, भारत रूस की की चिंते की बात की गई है।
चिंता कैसे है, रूस और रूस और चीन साथ आ रहा है तो उसके पीछे क्या मकसद है, और इन सभी ध्रुवीयकरण में भारत की स्थिति क्या है, भारत का निर्णय क्या होना है, इसी के संदर्भ में चर्चा की गई है। तो सभी एंगल से चर्चा की जा चुकी है। उम्मीद करता हूँ आप सभी इस सब चीज़ों को कवर करेंगे। और मैं फिर कल मिलता हूँ। आज जो कल जो दैनिक जागरण न्यूज़पेपर एनालिसिस का टेस्ट हुआ है, कोशिश करूँगा नाइट तक उसे भेज देने का। अगर तबीयत अगर अभी फ़िलहाल ठीक रहा तो, अभी भी गले में दर्द हो रहा है, शरीर सुस्त है, तो उसे मैं कवर कर लूँगा। अगर कोशिश हुआ तो वेट कीजिएगा, आप लोग लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसका आंसर हम लोग भेज देंगे आप लोगों को रिव्यू करके। आप अपना तरफ से प्रयास मत छोड़िएगा, ठीक है ना। चलिए फिर मिलते हैं, धन्यवाद, जय हिंद।